नमस्कार स्वागत आपका समबाद 365 देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हूँ दिगविजज सिंग चोहान अगनिपत योजना को जैसे ही सरकार ने लॉंच किया तो पूरे देश भर में अगनिपत योजना से जुड़ी हुई दिक्कते भी काफी सारे युवाओं के सामने आ रही हैं और इनी दिक्कतों को देखते हुए वो युवा अब प्रदशन भी कर रहे हैं अगनिपत योजना को देखते हुए पूरे देश भर में युवाओं के द्वारा विरोध प्रदशन किया जा रहा है अलग-अलग जगहों से तस्वीरें सामने आ रही हैं उत्तरप्रदेश, मद्धिप्रदेश, बिहार जैसे राज्यों में, तेलंगाना जैसे राज्यों में एक तरफ जहां ट्रेनों को जलाया गया है तो वहीं तोड़ फोड और आगजनी भी कई जगहों पर की गई है, वहीं इसका असर उत्तराखंड में भी देखने को मिल रहा है, उत्तराखंड में भी अगनिपत योजना के खिलाफ जो सेना की भरती की तैयारी कर रही यु वहाओं ने जोड़दार विरोध प्रद्शन किया, तो वहीं देहरादूर में भी युवा सडकों पर उत्रे और अगनिपत योजना के खिलाफ विरोध प्रद्शन किया, युवाओं का कहना है कि 4 साल के बाद उनके भविश्यका क्या होगा, क्योंकि अगनिपत योजना जब सरकार ने लॉंच की थी तो इस योजना के तहट कहा गया है कि चार साल तक सेना में जो सर्विस है वो युवा दे सकेंगे और चार साल के बाद वो सेना में continue नहीं करेंगे हालां कि 25 फीजदी जो candidates हैं उनको continue करवाया जाएगा लेकिन वो भी तब जब situation होगी और जब demand ह होगी तो इसके विरोध में पूरे देश पर में विरोध प्रदेशनों का दौर शुरू हो चुका है आपका क्या कुछ अगनिपत्थ योजना को लेकर कहना है कमेंट बॉक्स में आप अपनी राए रख सकते हैं अलग-अलग जगों की तस्वीरें आपको दिखाएंगे सबसे पहले आपको दिखाते हैं हलदवानी की तस्वीरें हलदवानी में किस तरह सिछात सड़कों पर उत्रे और विरोध प्रदशन किया सबस्थ्णक में आपकों है लिख circuit दिन में हम इसान के लीधित लिघ्र पर锈 दू सहे हमको इस की इस तरह से वहां पर अगनिपत स्कीम के खिलाफ, TOD के खिलाफ, युवाओं ने आर्मी भरती की तैयारी कर रहे, छात्रों ने विरोध प्रदशन किया, और इस विरोध प्रदशन के दौरान लाठी चार्ज विवाँ पर देखने को मिला, बड़ी संख्या में युवाँ वहाँ पर पहुंचे, यहां पर अगनिपत योजना को लेकर जो विरोध है, वहाँ पर भी चल रहा है, उत्राखन की कुछ और जगाहों पर भी विरोध प्रदशन चल रहा है, देहरादून में भी युवाओं ने विरोध किया, सडकों पर उत्रे, और जो TOD स्कीम है, जो अगनिपत स्कीम है, इ अगनिपत योजना के तहट सरकार ने भी कल कुछ इसमें क्लिरिफिकेशन दिये है, कुछ बातों को सपष्ट करने की कोशिश सरकार ने भी की है, इसके अलावा जो आयू सीमा है, उसमें भी दो साल की चूट दी गई है, रक्षा मंत्री ने ये बात कही है, कि इसमें दो सा पहले जो लोग अपना फिजिकल पास कर चुके हैं, उनका रिटर्न टेस्ट कब होगा, इसको लेकर भी जो युवा हैं, उनके मन में संशे है, और इनी तमाम बातों को लेकर देश भर में जगा जगा पर विरोध प्रतेशन देखने को मिल रहा है, तो दूसरी तरफ अगर एक युवाव को अपना भविष्या स्मफ़्शित लगता था, वहाँ पर भी अब चार साल की स्कीम लाकर के युवाव को संकट पर डाला गया है, सरकार के अपने तर्थ हैं, सरकार का कहना है एक चार साल के बाद भी उन युवाव का भविश अधर में नहीं होगा, जो अग प्राखन पुलिस में भी special तोर पर उनको हम reservation या फिर इस तरी कुछ चीज देने की कोशिश करेंगे और तमाम आप दा प्रबंदन हो या फिर बाकी चीजें हो उन जगहों पर उनके लिए संभावनाई तलाशनी की कोशिश की जाएंगी लेकिन दूसरी तरफ युवाओं का विरोध प्रदेशन अपनी जगह लगातार जारी है हल्दवानी की तस्वीरे हमने आपको दिखाया और आप comment section में भी comment करके बता सकते हैं कि आप अगनिपत योजना के बारे में क्या सूचते हैं आपका क्या कुछ कहना है comment section आपके लिए खुला है लेकिन इसी बीच में बड़ी संख्या में कर्तित हुए और पितोरागण में भी TOD स्कीम को लेकर और अगनिपत स्कीम को लेकर योवावने विरोध प्रदेशन किया है आपको सबसे पहले तस्वीरे दिखाते हैं पितोरागण कर nessa कि लोड़ी एपक्रह要 है यह झालें ए कर आपीजेंद्ध में तस्वीरे ये êराध घृट बड़ी-is पर खुल पहले है आपको द्यान गड़ी में राभ entireney death residue िए खुँी जा भी खुजी कुछिं पाल सर्काव की जतारा Maharा कर दो कि आज जो यहां पर प्रतसन कर रहा है वह यहां के किसी संगठन ने में किया यहां के जो पिथोरा कड़के युवा है जो होना रूप युवा है जो लगातर अपनी भरती की तैयारी कर रहे थे तीन साल से लगातर वह अपनी प्रैक्टिस कर रहे थे कि आर्मी लिखित परिक्षा की बात कर रहे थे लगातर हम दस बार जिलादिकारी कारेल आ गए ग्यापन देने के लिए कि लिखित परिक्षा कर आओ लेकिन अच्छाने के भर्मान आता है कि लिखित परिक्षा कैंसिल ह हो जाती है उसको रद्द किया जाता है और आज यहां का जो युवा है वो ठंडर सरकार को थोड़ी सर्म आनीच की जिए उनका चीनने का काम कर रही है आपको हम एक चीज बता है जो युवा दोजार इससे पहले दो त्या तीन साल पहले जो भरती दे चुके हैं आज वह ऊबरेज हो चुके हैं उनके पास आज नौकरी का एक बहुत बड़ा तंस उनके सर पर है हर एक जिम्मेदारी उसके परिवार में है को ही आजका युवा बहुत असाओं है और इसывать हम परतेकहम के साथ हम घע है और कंग्रेस की तरफ से मैं आपको पता दूंँ कि यूवा कंग्रेस के साथ हर भंकर हम कली लेकिन आप सरकार कहते हैं कि आप लोग का रिटर्ण कर दिया जाएगा सबने चलेगा है कर्म हमारी मां इंतेजार में बैटे हमारी हमारी एक परदी मेरा रोड़ में दोड़ था तो सब्सक्राइब नाम रमेश परदी में पिछले साल दो साल पहले हमारी मेरा रिटर्ण ही हुए है तो पिथारागट की यह तस्वीरें हैं जो आपने देखी यहां पर भी बड़ी संख्या में युवा इकत्रित हुए और टी ओडी के खिलाफ अगनिपत स्कीम के खिलाफ यहां पर यहां पर विरोध प्रदशन किया विरोध प्रदशन जताया कई युवाओं का ये भी कहना है कि दो तीन साल पहले जो भरती निकली थी जिसमें उन्होंने फिजिकल निकाल दिया था उसके बाद उनका रिटर्ण टेस्ट होना है लेकिन वो टेस्ट अभी तक नहीं हो पाया और अब बात करें बिहार की तो बिहार में कई ट्रेनों को जला दिया गया प्रदशन के दौरान कई जगों पर आगजनी की गई पत्थराओं भी किया गया है कई पुलिस कर्मियों को चोट भी आई हैं नोग जोग लगातार चल रही है मद्य प्रदेश की भी यही इस्तिती है इसी आम बातों को सपष्ट करने की कोशिश की गई है चार साल के बाद किस तरह से स्थितियां रहेंगे इन युवाओं के लिए जिनको अगनिपत योजना के तहत भरती किया जाएगा और इसके अलावा जो आयू सीमा है उसमें भी छूट देने की बात की गई है तो 23 साल अब आय प्रशण कारियों के द्वारा जला दिया गया आग के हवाले कर दिया गया तस्वेरे बिया जहां पर ट्रेन को आग के हवाले कर दिया गया और ठीक इसी तरह से बाकी जगहों हैं उनका कहना है कि TOD को वापस लेना चाहिए अगनिपथ स्कीम को वापस लेना चाहिए इससे जो युवाओं के रोजगार है उसमें कमी आएगी और चार साल के बाद युवा क्या करेंगे हालें कि सरकार के अपने तरक हैं सरकार अपनी तरफ से फैक्ट्स जो है वो लगातार जारी करके युवाओं को मनाने की कोशिश कर रही है लेकिन दूसरी तरफ अगनिपथ स्कीम को लाउंच हुआ अभी दो से तीन दिन का ही वक्त हुआ है जब रक्षाव अंतराले ने इस स्कीम को लाउंच किया लेकिन उसके बाद जो विरोध प्रदशन है वो लगातार चलते आ रहे हैं कमेंट आप कर सकते हैं अतुल बिश फेस्बूक और कमेंट कर रहे हैं कि क्या बीजेपी सरकारी नौकरी खत्म कर रही है देखें युवाओं का कहना ये है कि उनकी नौकरीयों को लगातार खत्म किया जा रहा है एक संशय युवाओं के मन में है जिस तरीके से इससे पहले कई जो सरकारी संस्थान है उनको प्राइवेट किया गया और उसके बाद चाए हम Air India की बात करें या फिर BSNL की बात करें या फिर तमाम जो संस्थाने बैंकिंग की हम बात कर लें रेलवे सेक्टर की बात कर लें ये कुछ ऐसे सेक्टर है जहां पर बहुत बड़े पैमाने पर रोजगारों का स्रेजन होता है पर इन तमाम सेक्टरों में पिछले लंबे समय से जो रोजगार है जो भरतियां है उनमें गिरावड दर्ज की गई है लगातार जो भरतियों की संक्ए जा तो कम हुई है या तो ना के बराबर हो गई है ऐसे में जो defense sector एक ऐसा sector है जिसमें लगातार हर युवा तयारी करता है सेना में भढ़ती होने की और उस तयारी के लिए 2-3 साल वो अपने खपा देता है और उसके बाद अब युवाओं के बंध में संशा ये है कि इतनी मेहनत करने के बाद जब उने सिर्फ 4 साल की नौकरी म करके जो वेतन पर भत्तों पर और पेंशन पर जो खर्चा होता है उसको बचाने की एक तरफ से कोशिश की जा रही है लेकिन युवाओं का कहना ये है जो प्रदशन हर जगा पर युवा कर रहे हैं उनका कहना ये है कि नेताओं के लिए इस तरह की स्कीम पहले बनाई जाए जहाँ पर उनकी पेंशन को खत्म किया जाए उनके तमाम जो उन्हें फैसिलिटीज मिलती है जो भत्ते मिलते उनको खत्म किया जाए युवाओं के ही हग पर इस तरीके का डाका क्यों डाला जा रहा है तो विरोध प्रदशन का दौर लगातार जा रही है और हजबानी की लाठी चार्ज की कोई खबर सामने नहीं आये थी वहाँ पर सिर्फ युवा बड़ी संख्या में कत्यत हुए विरोध प्रदशन किया देहरादून में भी ठीक यही तरह की सिद्यां बनी भी है जहाँ पर विरोध प्रदशन किया जा रहा है युवाओं का और देश भर की अलग अलग जगहों पर तस्पीरे भी सामने आ रही है लेकिन बिहार की अगर हम बात करें तो सबसे जादा हिंसक जो प्रदशन देखने को मिल रहा है इस वक्त विहार में देखने को मिल रहा है बिहार के लावा मध्य प्रदेश की कई जगहों पर राजस्तान में विरोध प्रदेशन हो रहे हैं यहाँ पर हिंसक प्रदेशन कई जगों पर देखने को मिले हैं जहाँ पर ट्रेनों को जला दिया गया बिहार में काफी सारी ट्रेने जो है वो इससे प्रभावित होई है उनके शेडूल में परिवरतन किया गया है तो इसी तरह का प्रदेशन इन जग देश को भी मिलेगा और युवाउं को भी मिलेगा तो ये विरोध प्रतेशन लगातार किये जा रहे हैं पक्ष विपक्ष का दौर अब शुरू हो चुका है एक तरह विपक्ष लगातार सरकार पर निशाना साथ रहा है राहूल गांधी का ट्वीट भी काफी ज़्यादा व द्वारा किया गया और उसके बाद वहां पर लाठी चार्च कर दी गई यूवाउं के उपर निए का यू लादा यूवाउं के लोड़ बादाओ यूवाई यूवाई यूवाउख नुट वरैं टॉवाईय जटार्च कर दो दूआएगाई तो अगनिपत योजना के खिलाब देश भर में विरोध प्रदेशनों का दौर चल रहा है उत्तराखंड समेत, उत्तरप्रदेश, राजस्तान, मध्यप्रदेश, जारखंड, बिहार, इन जगों पर लगातार विरोध प्रदेशन किये जा रहे हैं हिंसक भी कई जगों पर विरोध प्रदेशन हो रहे हैं निपत स्कीम के तहर्ट जो भरती होने का क्राइटीरिया रखा गया है वो देश भर में एक पैमाने पर भरतियां होंगी और इसमें दसवी बारवी पास करना निवारिया है उसके बाद साड़े सतरा साल से और बाईस साल अब तेई साल उसे कर दिया गया है जो एज इसमें ल युवाव को भी दिकते हैं और काफी सारे यूवाव लोगों को दिकते हैं कि जिस तरीके से आर्मी सेक्टर में नौकरियां होती थी एक सेक्योर जॉब होती थी तो वो भी अब नहीं रहेगी तो इसको लेकर के समस्याएं काफी जादा देखने को मिल लई है युवाव के मन में हैंور कई जगओं पर यह हिंसक प्रदेशन हो रहे है, उत्राफण में हलंकी लाट्री چार्च की खबर हल्दवानी से सामने आयए तिन लेकिन उसके लावा हिंसक प्रदेशन उत्राफण में देखे नहीं गए हैं, लेकिन बात करेंगर बिहार, मध्य प्रदेश और रा करिए नमस्कार.